हम साथ साथ है, साथ साथ है, साथ साथ है तम माने उठ्षर प्रदेश की पत्रकार भायों, मेंडिया के भायों मानी श्री अखिलेश यादो जी की गर्मा मयुपस्थिती में और समाजवादी पार्टी के राश्टी महासच्यों मुहम्मद आजन साथ की गर्मा मयुपस्थिती में आज हमारे बीच में मद्ध प्रदेश बाला घाट के पूर सांसत कंकर मुझारे जी अपनी बात आप सब के सामने रखेंगे मैं श्री कंकर मुझारे जी से अनरोध करता हूँ कि वो अपनी बात आप सब के सामने रखें मदप्रेस में जो सरकार बनी है भी कांग्रेस की और उन्हें बचन पत्र में ये वादा किया था कि किसानों के सारे कर्जे माप करेंगे बिजली वे हाप करेंगे मुकमंद्री कमलात ने पहले दिनी जब सपत ली मुकमंद्री पत की और उन्हें दसकत किया था कि सारे किसानों कर्जे माफ लेकिन आज तक कुछी किसानों कर्जे माफ हुए होंगे उसकी भी कोई प्रमाणिक जानकर या नहीं है ये किसानों करजे माफ नहीं हो रहे हैं किसान प्रमापत्र जारी किसानों को सरकार ने उसको लेकर जा रहे हैं सोसाइटियों में तो वो प्रमापत्र को बोल रहे हैं कि ये हमारे किसी काम का नहीं है और फार किसे करे हैं किसान प्रमापत्र जला रहे हैं और किसानों ना आत्मत्ता करना सुरू कर दिये जौलपूर जिले के हिनातव गाह में एक किसान ने भी चार रोज पहले आत्मत्ता कर लिये करज माफी नहीं होने के कारण चक्र लगाने के बाजूद भी ते एक धोका किसानों साथ हुआ रहुल गांदी जी ने ये कहा था कॉंग्रेस के अद्दक्ष ने कि अगर हमाई सरकार ने हैं कि 10 दिन में किसानों के करज माफ नहीं किया तो मुक्मंधी को हम हटा देंगे दो काट चार मुएने हो गए 16 दिम्बर से किसानों कर्ज माफ नहीं हो रहा है मुक्मंधी को हटा नहीं पा रहे है तो यह जुनलेबाजी चल रही है भारती जन्रतापृटी जुनलेबाजी कर रही है पैसान ही मिल रहा कुछु हो ओरild in की चार मैन हों सोट करने पर भी उसका भी पैसा ही किसानों को तो हजारों करोर रुपिया किसानों का भी बागी पाड़ा हुँ ए हूं लोग विवाव नहीं कर पा सूब रहे है긴 हैं बिमारी के लाज मेहिना आज चार मेहिना हो गए नोंने भत्ता मिल रहा है और बेज़गारों की हालत खराब हो रही है कोई लिस्टिंग निंग की अभी तक बेज़गारों की कि कितने बेज़गार है कितने को भत्ता देना है यह लिस्टिंग निकी बेज़गारों की आप तो बेज़गारों वो लोग भी मारे मारे घुम रहे आंदूलन हो रहा प्रदसनोर अमध्य प्रेस में यह सरकार की नियत बिलकुर खोटी है नियत साफ नहीं है उनको नीमती करने की बात की थी वह भी कामनी पूरा किया तो अभी चार मेने में एक अमल्ला सरकार ने मुकमनती ने कुछ भी काम किया और राहूल गांदी उनको हटा भी रहें का दस दिन में हम हटा देंगे हम तो कांगे इनका बादा है अर्मेज सुरू से समाजवादी हूं समाजवादी पार्टी में हूं समाजवादी पार्टी में रहूंगा वहीं मरूंगा वहीं जीऊंगा शुरू से समाजवाद अब कुछ बात हाँ धन्यवाद अश्टियत जी बोलेंगा उस पेश लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद आपको धन्यवाद मुझारे साथ अब मैं आपके सामने अभी हर्दोई के सांसर जो लोग तंत्र के धन्यवाद के स्वरूप को और समाजवाद को मजबूती प्रदान करने के लिए आज समाजवादी पार्टी के राष्टी अध्यक मानी स्री अखिले शाद्यवजी के सामने समाजवादी पार्टी सामिल हो रहे हैं मैं उनसे नूत करता हूँ स्री अंक्षूल बर्मा सांसत हर्दोई से कि वो अपनी बात आप हम सब के सामने रखे हैं बहुत बहुत धिन्यवाद अधिक जी की अनुमति से सबसे पहले आप लोगों को मैं बताना चाहूंगा कि जो भारती जंता पार्टी ने मानक रखा था वो विकास का था आप लोगों ने देखा आप लोगों ने कई जगा छापा भी जो पहले लिस्ट आई थी उसमें चौथे चरण तक के प्रत्याशियों के नाम काट दिये थे छे में से चार प्रत्याशित दलित समाज से थे पहला प्रश्ण मेरा ये पूछा गया था क्या दलित समाज के जो सांसद हैं वही निश्क्रिय हैं एक प्रवक्ता टीवी पे आके कहते हैं कि उन सांसदों के टिकट काटे गया हैं जिन्होंने कारिन नहीं किया इस चीज से मैं आहत हुआ, कई जगा नकारा भी कहा गया, पीड़ा होती है जिस वक्ती ने कारिक किया हो जिस जनपत से मैं आता हूँ, वो उत्तरप्रदेश का, जो मैं जीता था तो आखरी पायदान का जनपत था, विकास दर में पांत साल के अंतराल में 24,000 करोड रुपया लगाने के बाद, आज जब वो 14 पायदान पर है, 94 प्रतिशत मेरी उपस्तिती सदन की रही, और 95 प्रतिशत मेरी अपने छेत्र में उपस्तिती रही जब मैंने सवाल पूछा कि टिकेट मेरा कि साधार पे काटा गया, ना तो किसी जम्यवार ने इस बारे में बात करना है, मुनासिब समझी, और ना ही किसी ने मुझे मिलने का समय दिया, इससे मैं आहत हुआ, एक तो वज़ा थी ये, एक प्रकरण था, शायद आप लोगों जनता पार्टी में, तो उन्होंने कारे किया था, वो पासी समाज का समयलन था, जिस समाज से मैं आता हूँ, तो उससे आहत हो कि मैंने एक पत्र मुक्यमंत्री जी को लिखा था और दोशी अधिकारियों खिलाफ सक्त कारवाई करने का उनसे आग रह किया था, ना तो उस प में आया विकास की बात हुई आप लोग विकास देखते हैं ब्रश्टाचार नहीं सुनाई देता है ये सही बात है आप लोग को सुनाई देती है तो स्वच्छता आपको नहीं लगता कि स्वच्छता ने ब्रश्टाचार का रूप ले लिया है इस देश में विकास हुआ हो ना हो ये मेरी बहस का विशे नहीं है लेकिन एक चीज कहूंगा जब आग देखती है तो दिमाग समझता है बीजेपी का कार्याले जो करोडों की लागत से बना है दिल्ली में जनपत के हर जिले में कई करोड की लागत से बने हैं कार्याले तो ये अपना विकास था और सबका साथ था ये सोचने की बात थी आप मेंसे कितने लोग हाथ खड़े करके बता सकते हैं आप सभी अपने बच्चों को सिक्षा दिक्षा देते हैं कितने लोग अपने बच्चों को चौकीदार बनाने का काम करनेंगे या ये महस दिखावा है या एक एनदर स्लोगन कह सकते हम लोग, मुझसे कहा गया कि आपने अपनी वाल पर चौकीदार नहीं लिखा, जनाब मैं एक ही चीज कहना चाहूंगा, विकास किया है विकास करेंगे, चौकीदार नहीं, अंशल ही बन कर रहेंगे, यह समाज ने मुझे चुना, मुझे लगत उन्होंने विश्वास दिलाया, आपका ही नहीं, आपके समाज का ध्यान रखा जाएगा, तो कहीं न कहीं कतनी और करनी में अंतर पाया मैंने, जिस समाज का आपने अपने पार्टी को बढ़ाने का काम में सहयोग लिया, उनकी अंदेखी कतई बरदाश नहीं की जाएगी, यही चीज, आज मैंने भी वही कारे किया, अपना स्तीफा, जब मुझे कोई नहीं मिला था, तो मैंने अपना काम जिम्मेदारी से किया, मैं चौकी दार नहीं लिखूंगा, लेकिन अपना स्तीफा, प्रदेश कार्याले के, चौकी दार को देकर आया हूँ, और तो कुछ नहीं कर सकता था, एक दिन का उसके वेतन का सहयोग करके आया हूँ, और जितने लोग चौकी दार लिख रहे हैं, यह धन कुबेर जितने ही चौकी दार लिख रहे हैं, मेरा आपके माध्यम से एक ही आगरे रहेगा, या तो अपने अपने छेतर में किनी दस चौकी दारों क का वेतन की जिम्मेवारी लें क्योंकि धनकुबेर शब्द इस्तिमाल में ने किया है या फिर अपने महले के चौकीदार के स्थान पर एक रात महीने में चौकीदारी करके दिखाएं उसके बाद अपने साथ चौकीदार लगाने का काम करें बस इनी शब्दों के साथ मैं सब्सक्राइब करता हूँ देखे एक सब्सक्राइब मैं बूलना भूल गया था यह मेरी तुर्टी है मैं अनकंडीशनल आया हूँ जहां पर भी बाटी मेरा उप्योग समझेगी अनकंडीशनल शब्मिर्खाल से सटिस्टाइंग होना चाहिए जहां चाहेगी मेरे लिए स अब मैं समाजवादी पार्टी के राश्टी महासच्यू मुहमद राजन ताप से अंडूर्ज करता हूँ तो अपनी बात है साथ ही हो मैं तो सुनता ही रहा हूँ और सहता रहा हूँ आप में से बहुत से नوجवान हैं जो कम वाकिफ होंगे लेकिन मैं काफी असे से इंदरो दिवार के बीश का वेक्ती हूँ मेरा अपने बारे में ये बद्गमानी है शायद के शिक्षा के छेतर में इस गरीब आदमी ने जितना काम किया है वो शायद सौ बरसों में किसी दूसरे में नहीं किया है मैंने एक बहुत शानदार पांच सो एक अड़गेरिया में विश्ध जाले बनाया है मेरा मेडिकल कॉलिज जिसको अभी तक मानेता नहीं मिली है मेरी ये चुनोती है कि भारत वर्ष में उस ऐसा मेडिकल कॉलिज नहीं है और शायद एशिया में भी ऐसा मेडिकल कॉलिज नहीं होगा मेरे मेडिकल कॉलिज में आठ ऑपरेशन थेटर है और उनसे अच्छा अप्रेशन थेटर शायद निव यॉर्क में ही होगा हिंदुस्तान में नहीं होगा राइश्वती भवन को कौपी किया है जहां बचे डॉक्टरी पढ़ेंगे साउथ बिलाग को कौपी किया है और बड़ी कैंटीन बनाई है जो पारलिमेंट के नक्षे की है और इस पूरे परिसर का नाम मैंने राइसीना हिल्स ही रखा है मेरी लाइबरिरी में खुदा बख्ष लाइबरिरी के बाद मैनिस्क्रिप्ट्स है पाली भाशा की किताबे शायद भारत वर्ष में मेरे विश्ध द्याले के अलावा कहीं नहीं है मेरे पास सवा तीन सो साड़े तीन सो साल पुराने कलाम पाक हैं तो डिर्ड सो साल पुरानी महाबारत और रामायन जी है मेरे पास औरंगजेब का बड़ा नायाब फर्मान है मुगल बादशाओं के फर्मान एक तरफ लिखे जाते थे लेकिन ये दो तरफ लिखा हुआ फर्मान है लेकिन इस विश्ध द्यालने की दीवारों को तोड़ा गया है मेरे चार स्कूल चलते हैं सी बीए सी बोर्ड के जिन बच्चों के माबाप नहीं होते हैं उनसे कोई फीस नहीं ली जाती उन्हें ड्रेस किताबें स्कूल देता है माबाप में से एक नहीं होते हैं तो 50% कंसेशन जो लोग मजदूरी करते हैं रिक्षा ठेला चलाते हैं उन से मातर बीस रुपया फीस ली जाती है मेरा आकिर्स स्कूल है उसके बच्चों के कान पकड़कर कुरसी से उठाए गए चार साल के बच्चों के जिलादी कारी के आदेश पर एडियम साहब ने खुद सिटी मेजिस्टेट ने एस डियम ने और उन बच्चों के सरों पर कुरसीयां रखवा कर सहिन में रखवाई गए मातर दो कमरे खाली कराना थे मैंने तो ये सुना था कि पानी पिलाना बहुत पुनका काम है लेकिन शायद पूरी दुनिया में ये अनोखी मिसाल होगी के विशुद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द काड़ दिया गया है और मेरे बच्चे तालाव से या हेंट पंप से पानी दीते हैं जहां मानवता और एक आम हमदर्दी सब तक गिर गई हो वहाँ देश चलाने वालों से कोई शिकायत करने का हक नहीं बनता सबका साथ सबका विकास विशुद्याले की दीवार तोड़ेंगे पानी का कनेक्शन काटेंगे मासूम बच्चों के कान पकड़कर उन्हें उठा देंगे और फिर ये कहेंगे के बेटी पढ़ाओ और बेटी पचाओ इसलिए उन खोकले नारों से मेरे खाल से देश का दिल बहुत भग चुका है हम हर समय इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि कब हमारे स्कूल छीने जाएंगे कब विशुद्याले में ताला डाला जाएगा लेकिन शायद इतिहास इन बातों को अगर मेरे इस काम को नहीं याद रखेगा तो मोदी जी के योगी जी के जो सदन में कहत कार्ट डालूंगा उत्तर प्रदेश की समय धानी कुर्सी पर सबसे बड़ी कुर्सी पर बैठा हुआ वेक्ति ये कहे कि कार्ट डालूंगा ये भादशा शायद चंबल के किसी डकैट की भी नहीं होगी कार्ट डालूंगा ठोक दो का संदेश दे रहे हम नई पीड़ी को का सिखा रहे हम इसलिए मैंने बादशाह को बादशाह कहना छोड़ दिया अब मैं उन्हें शाहिन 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 कहता हूँ इसलिए शेहिए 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 कहता हूँ कि शेहिए की जबान से जो कुछ निकलता था वो ही इनसाफ होता था लेकिन नयाय नहीं होता था बीस लाक रुपया हर शक्स के घर पहुँच जाएगा चुनाओ के सौ दिन बाद दो करोड नौजवानों को हर साल नौकरी मिलेगी यानि दस करोड शेहिए शेहिए तो ये वाइदा पूरा नहीं कर सके लेकिन जलने कम में आपने मेरे विभाग में कई हजार बच्चों बच्चीयों को नौकरी दी उन्हें इसलिए निकाल दिया गया कि उसमें दो-चार अलफ संखेक भी आ गये थे सुप्रेम कोर्ट ने उन बच्चों की जॉइनिंग का आदेश किया और बच्चों की जॉइनिंग के हो गई S.I.T. हम पर आज भी उसकी तलवार तंगी ठंगी हुई है मैं मातर इतना कहना चाहता हूँ कि जब देश इतने बड़े जूट का यकीन कर सकता है 20 लाक रुपया हर व्यक्ति ये समझा था कि मेरे परिवार में 5 लोग रहते हैं मैं 1 करोड का अद्धी हो गया 8 व्यक्ति रहते हैं तो मैं 1.5 करोड का व्यक्ति हो गया सब लोगों ने करोड़ पती समझकर वोट दे दिया था सब ने ये समझा था नौकरिया मिल जाएंगी अगर इतने बड़े जूट का 130 करोड का हिंदोस्तान भरोसा कर सकता है तो अभी जो कांग्रेस ने गोशणा की है मोदी जी को इसका भी यकीन कर लेना चाहिए मैं अंशल जी की पार्टी जौईन करने को मातर इतना ही नहीं मानता कि भारती जनता पार्टी से एक जवान शख्स पार्टी छोड़ कर हमारी पार्टी में शाहिए बलके मैं इसे बदलते वे हालात की एक कड़ी समझता हूँ और आप अच्छी तरह मैसूस करते होंगे 30-32 प्रजशा टिकेट काटे गए है यानि भरोसे का माबदंड नीचे आया है बहुत सी जगों पर भारती जनता पार्टी को कैंडिडेट्स नहीं है खुद खादिब के यहां भी उन्हें इंपोर्ट करके लाना पड़ा है और लेकिन कुछ वाइदे अपने आप से भी हम लोग करते हैं और वाइदा यही है कि हम सिर्फ अपना चुनाव लड़ेंगे समाजवादी अपना एजिंडा अपना मैनिफेस्टो रखेंगे और यह नहीं बताएंगे कि वो जो बंबार्ट हुई थी एक पड़ोसी देश में मैं इतना आप से जरूर कहता हूँ मैं हो नहीं सकता मैं जानता हूँ लेकिन अगर मैं परदानमंतरी होता तो जिस वक 40 जवानों की मौत हुई थी मैं 40 सेकिंड का भी इतना कि मैं अटॉक्त कर दिता 40 सेकिंड का इतना करक से बेखावर मैं अटक कर दिता मैं एक बात और भी जानना काथा हूँ और आप तक पहुँचाना चाहता हूँ का आप में से हिंदू भाईएं के यहां अंतिम संसकार होता है और तभी मोखष संसकार हुआ क्योंकि मोक्ष प्राप्ट होना है इसी तरह हम मुसल्मानों में नमाज जनाजा लाजमी है अगर कोई शख्स मरा है तो उसकी जनाजे की नमाज लाजमी है इसके बगएर मोक्ष प्राप्ट नहीं होगा आखरत में उससे हिसाब नहीं होगा अगर कोई समंदर में डूपकर मर गया है उसका उसकी लाश नहीं मिली है तो गाइबाना नमाजे जनाजा होती है यानि वो शख्स मौजूद नहीं है लेकिन उसके जनाजे की नमाज हो रही है हमने सुना के साड़े चार सो लोग पर उसी देश में मार दिये गए लेकिन अभी तक किसी एक भी गाइबाना भी नमाजे जनाजा की इतला दुनिया को नहीं मिली है मैं भरोसा करता हूं कि जादा होंगे मरने वाले लेकिन जानना चाहता हूं पर उसी मुलक के इसलाम वालों से कि इतने लोग मर गए ना किसी की नमाजे जनाजा हुई ना किस सा इसलामी मुलक है हम उस से जानना चाहते हैं अपनों से नहीं जानना चाहते हैं बहुत शुक्रिया आपका धन्यवाद करता हूं और आप देखेंगे इंशाला इनकी मूचों में भी दम है और इनकी आखों में भी दम है और दोनों ही हमारे काम की हैं बहुत बहुत धन्यव मैं सबसे पहले सांसर अंशल मर्मा जी को बहुत बढ़ाई देना चाहता हूँ और जो सरकार जा रही है उसको और धका मार करके आप आए हैं आपको बहुत बढ़ाई है हलाँ कि आप पहले ही आना चाहते थे लेकिन कुछ राजने देख प्रस्तितिया नहीं आप आए लेकिन अब भी अच्छा लगाए कि कम से कम हम लोगों को एक नौजवान ने था पासी समाज में मिल गया है जो जगे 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 जाकर के जो सच्चाई है चौकीदार टीमों की वो बताएंगे मैं इस मौके पर बढ़ाई देता हूँ इनके तमाम सहयोगी साथी जो शामिल हो रहे हैं और इस चुनाओं में पूरी इमानदारी से इनका सहयोग और मदद मिलेगी मैंने पहले भी कहा था कि एक के अलावा भार्षी जनता पार्टी का और कहीं खाता नहीं खुलने वाला है जनता नाराज है, दुखी है, परेशान है असल मुद्दे या असली मुद्दे जमीन पर जो है जनता उसी का इंतजार कर रही उसी पर मददान होगा नوجवान ढून रहा है कि आखिरकार नौकरी कैसे मिलेगी रोजगार के अफसर कैसे पैदा होंगे किसान को जो सपने दिखाए गए थे किर्ज माफ हो जाएगा, आए दोगनी हो जाएगी लेकिन अभी भी वो सपने के सपने ही बने हुए है जो पैसा थोड़ा बहुत मिला भी है किसानों को किसान वो जानते हैं जो पांच किलो उनकी बोरी से चोरी हुई थी वही पैसा सरकार लोटाने का काम कर रही है उत्त अब देश की सरकार को जो कर्ज माफी के बाद किसानों के खुशाली लाने का बात करनी थी वो नहीं हुई है आलू अभी तक एक किलो सरकार ने नहीं खरीदा है कई फसलें आलू की किसानों ने ली है लेकिन अभी तक सरकार ने एक किलो आलू भी नहीं खरीदा है सरकार और मुख्यमंत्री जाकर के सवा में ये कहते हैं कि गन्ना किसानों का इतना भुक्तान हुआ है इतने हजार करोर किसान भुक्तान नहीं जानना चाते है उत्तर प्रदेश का किसान अपना बकाया पैसा चाता है जो सरकार अभी भी नहीं दे पा रही है 14 दिन का वादा किया था लेकिन अभी भी गन्ना किसानों का भुक्तान नहीं हो पाया और फिर जो मेंगाई बड़ी है जो सरकार की नाकामी है जो महिला असर उच्छित है और घटना एक के बाद एक हो रही है कानून विवस्ता पूरी तरीके से चौपट हो चुकी है जो रिस्पॉंस सिस्टम था 100 डाइल हंड्रेट उस डाइल हंड्रेट को भी बरवाद करने का काम अगर किसी ने किया है तो भारती जन्ता पार्टी ने किया है जो अब चुनाव की तारीखें आ गई हैं में उम्मीद है कि एक एक बोट गठवन्दन पे पड़ेगा कहीं कोई कन्फीजन नहीं है इस भारती जन्ता पार्टी की दोनों सरकारों ने बहुत बड़े पैमाने पे निरास किया है मैं एक बार फिर अन्शुल वर्मा जी का बहुत बहुत धन्यवा देता हूँ जाएं और समाजवादियों ने अगर कभी वादा किया होगा तो उसको जमीन पे लाकर कि पूरा करने का काम भी किया है इसलिए कल मैंने कहा कि समाजवादी पार्टी इस बात का अध्यन कर रही है के गरीब को हम क्या दें गरीब को किस तरीके से समाजवादी योजनाओं से जोड़ें जो उसका सम्मान हो वो सम्मान लोटे खुशाली उसके घर पर आए उस अध्यन करकर के बहुत जल्दी हम आपके बीच में आएंगे और आपके माध्यनते देश के सामने वो बात रखेंगे वहीं जो अन्याय हो रहा है आदेनियाजम खांसाब के साथ इतना शायद अन्याय कभी नहीं हुआ होगा जितना ये भारती जंता पार्टी की सरकार कर रही है उर्दू दर्वाजा तोड़ दिया गया इनिवस्टी की दिवाले थोड़ी गई और नजाने क्या-क्या इस सरकार ने किया है ये सरकार के सारे पर और मैं कहूंगा कि अगर आपका लाइसेंस कैंसल किया है तो मुखिमंती जी का भी लाइसेंस कैंसल होना चाहिए आप पर तो पॉलिटिकल मुकत्मे हो सकते हैं नहीं लाइसेंस हैं उन्होंने जो एफिडिवेट दिया है चुनाव आयो को जो चुनाव आयो को दिया है उसमें कुछ उन पर लाइसेंस है अगर चुनाव को कोई बात कही गई है तो मैं समझता हूँ वो बात सच होगी और अगर आपका लाइसेंस कैंसल करने की कारवाई कर रहे हैं तो कम से कम जो जिलादिकारी जहां हैं वो भी हिम्मत जुटाएं और मुखिमंती जी के भी लाइसेंस कैंसल करें सरकार वही अच्छी होती है जो बिना भी द्वाब के काम करे अन्याय कहीं से भी हो सकता है लेकिन कम से कम सरकार को अन्याय नहीं करना चाहिए और जब सरकार अन्याय करना लगे तो जनता को उस सरकार को हटा देना चाहिए और यही मौका जनता को मिलने जा रहा है ये परड़ाम बताएगा कि सरकार के खिलाफ कितना मद्दान हुआ है पैसों की कोई डिमांड नहीं होती है बहाँ पर सहीयोग राशी होती है ये राशी वाली बाते हैं मत्रों बाई ये ना कीजिए ये देखें फद्दकार साथियो ऐसा है अब बात स्पेस तक चली गए इसलिए इसकी बात मत करिये आप मैं इसरो और डियार डियो को बढ़ाई देता हूँ जो मिजाइल उन्होंने इजाद की है उसके लिए भारत की सबसे प्रीमियर जो अजिन्सीज है और जो साइन्टेस्ट हैं जो इंजिनियर्स हैं जिसमें जुड़े रहे होंगे उनको मैं बहुत बहुत बढ़ाई और मुबारक बात देता हूँ और हमें और आपको तो ऐसा लगा कि नजाने क्या बात टीवी से आएगी लेकिन देखो चुनाओ सर पर है उस समय भी धोका टीवी से दिया जा रहा है टीवी से धोका और ये जो साइन्टिफिक और स्ट्रेटिजी और डिफेंस की जो रिसर्च हैं वो होती रहती है हमेशा चलती है हमसे चीन ने हमसे पहले जाने कब कर दिया तो लडाई या जो जनता को मुद्दों से हटाने का काम कर इसलिए मैं कहता हूँ समाजवादी लोग विरुज़दारी से किसान की भालाई से और वेपारी के सामने जो संकटों से नहीं हटेंगे बिना अध्यन के हम नहीं कह सकते हैं समाजवादी पार्टी ने इस से ज़्यादा करके दिखाया है तीन लाग पांच जार का लोही आवाद समाजवादी पेंशन लैप टॉप करने अभिद्याधन अगर योजनाओ को जोड करके कटोती करकर के कोई एक पैकेश बना करके दे दे दें तो बड़े प्रमाने पे गरीमों की मदद की जा सकती है ये रिक्षा दिया है ये मन्च से मैं बोलूँगा ये यहाँ पर बोलने की जगे नहीं है लेकिन मैं मन्च से जरूर बोलूँगा जिन लोगों ने मन्च से हमारे बारे में कुछ कहा था उनका जवाब मन्च से ही होगा और जंता के बीच में होगा इस बारे में मैं मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ जो कलाकार है उनकी भी विचारदारा होती है जो भारत के नागरिक हैं जो बोर्ट करने जा रहे हैं उन सब की कोई ने कोई विचारदारा है वो जुड़ सकते हैं अब मान लिजे हमसे राजपाली आदब मिलके चले गए हमने उनसे का कि चंबल के डागू और सुस्थान डागू पर ही फिल्म बना दो कोई आप मुसल्मान हैं नहीं हैं तो तो आपके यहां तो काफी गुंजाईश है वो एम यू के बच्चे और दो लोग हैं और एक वो गुलक बारे वो एम यू के तीन बच्चे और सामेर आपके बाजपा एक सी के बच्चे है यह बना दिए रिजल्ट के बाद पता लग जाएगी अभी कंकर मुझारी जी ने क्या कहा वो उसी जगे से आए हैं मदेबरेश से जहां पर कांगरेश की सरकार चल लगी जो वादे की हैं वो अभी तक पूरे नहीं हुए और फिर आखर क्यार गरीबी का दोशी कौन है यह देश में जो इतनी गरीबी है कल आप नहीं थे शायद प्रेस में मैंने कहा आप थे आप जान बूश करके नहीं सुनना चाहते हैं उन बातों को मैंने का कि 30 और 35 और 40 साल में दुनिया के अलो हमारे परोस में देश कहां पहुंच गए दुनिया कहां से कहां चली गई लेकिन हमारा देश देखो कहां पहुंच गया अगर कोई जम्यदार है तो उसमें कांग्रेस भी जम्यदार है गरीबी की विरोज़ारी की और हमारे देश को पीछे करने में और बीजेपी और कांग्रेस और बीजेपी में कोई ज्यादा फर्क नहीं है वो एक अच्छे मंत्री हैं जो कम से कम सरकार में रहकर के सच बोल रहे हैं मैंने आप से का कि अध्यन करकर के उससे अच्छा गरीबों के लिए काम समाजवारी सरकार ने किया आवास आतरा शेरों में दिया एद इक्षा दिया लोही आवास तीन लाग पांच जार का दिया जिसमें सोलर पावर थी इनर एलेडी बल्ड थे पंके चल सकते थे लेप्टॉप दिया कन्या भी देदन दिया इसलिए हम चाहते हैं कि अगर ये बात है कि गरीब की मदद होनी है तो कम से कम उस गरीब की सभी समस्याओं का समाधान हो जाए अब सोचाले ही देख लीजिए कैसा दिया है सोचाले कितनी बार मैं याद दिला हूँ आपको सोच सोचाले के बारे में आप खुद जानते हैं उस बात को महा कुम से दिया बई जो सोचाले दे रहे हो बिना पानी का सोचाले कैसा दे रहे हो आप इसमें नीती आए हो क्या कर रही है सरकार के लोग क्या कर रहे है कम से कम समाजवादी लोगों ने ये फैसा लिया है कि कोई न ऐसी बने जिसमें तमाम गरीब की समस्चा का समदान हो सके अच्छी बात है अच्छी बात है किस अख़वार के हो तुम भाई अज़र तुम्हारा जवाब है जूनियर है सबसे तब भी जवाब देंगे तुम्हारा दो साथी और हैं एमू के तीन बच्चे हैं नाम पढ़ दे न अद्धेशी सिनों के पढ़ दे और गोलग लाईए विश्करमा गोलग बलाता है तुम्हार नाम उनको अद्धेशी को दो पीसे ख़रो जौ पीशे ख़रो जाओ पीसे ख़रो जाओ ए गोलग यहां हो नाम पता हो अपना कनोजिया अजर शोड़ी इन बदो जोड़ी इन बातो को भी गोलग का क्या करना है कैसे जीना क्या कमें